तो चलिए सॉल्व करते हैं प्रोबेबिलिटी के सारे क्वेश्चंस जो गेट 2023 पेपर में पूछे गए थे। तो आपके सामने ये रहा पहला सवाल, try it out, numerical answer type question, NAT questions जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होते। ये सवाल गेट 2023 सिविल शिफ्ट 1 में पूछा गया था। The probability of occurrence of two independent events A and B are 0.5 and 0.8 respectively. What is the probability of occurrence of at least A और B rounded off to one decimal place is dash. तो ये 45 सेकेंड्स का सवाल है और मज़े वाली बात ये है, ये बेसिक्स ऑफ प्रोबेबिलिटी पर बेस्ड है। और जब मैं बेसिक्स ऑफ प्रोबेबिलिटी सिखाता हूँ तो मैं हर एक एंगल से आपको टर्म्स बताता हूँ जिससे आप गेट एग्जामिनर के ट्रैप से बच सको। तो यहाँ पर वो जो टर्म है ना, occurrence of at least A और बी, इसमें कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बट जिन्होंने मेरा कॉन्सेप्चुअल क्लास किया ना उनको पता है कि GATE examiner A union B को ऐसे भी लिख सकता है, आइदर ए और बी, एटलीस्ट ए और बी। ओके, तो यहाँ पर टाइम अप होता है and the right answer is 0.9। Hint मैंने आपको दे दिया था, ए यूनियन बी की प्रोबेबिलिटी पूछी गई है और अगर ऐसी बात है तो हमको पता है जी that probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. अब तीन चीज़ें चाहिए, एक दो तीन, ये तीन चीज़ें मिल गई तो आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर नोट कीजिएगा that question के अंदर इवेंट ए और इवेंट बी की प्रोबेबिलिटी दे रखी है 0.5, 0.8 रिस्पेक्टिवली। तो हाँ जी, ये वाली जो टर्म्स है इनकी प्रोबेबिलिटी हमको मिल चुकी है, ये रहा 0.5, ये वाला रहा 0.8। बट इस चीज़ का क्या, ये डायरेक्टली नहीं दिया है, ये इनडायरेक्टली दिया है। ध्यान से देखो क्या कहा गया है। कहा यह गया है the probability of occurrence of two independent events. ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, two independent events A and B. इसका मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो सकता है, यानी ये वाले टर्म को P of A intersection B को हम कह सकते हैं as P of A into P of B. Hence हमारा अब इक्वेशन अपडेट हो चुका है 0.5 plus 0.8 minus P of A into P of B. ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि इंडिपेंडेंट इवेंट था। अब करो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, ये कितना था जी सर, ये है 0.5, ये कितना है जी, ये है 0.8। ओके, तो अब यहाँ पर रखने के बाद, कैलकुलेशन कर लेने के बाद आंसर आ रहा है 0.9। So that is the right answer. Easy. तो कठिन सवाल नहीं होते हैं। अगेन मैं कह रहा हूँ 2023 का पेपर है, रीसेंट पेपर है, बहुत ही आसान सवाल है। बस आपको ध्यान में रखना है कि आप बेसिक्स को अच्छे से पढ़ते हो। Probability of occurrence of at least A और बी, यानी आइदर ए में वो एलिमेंट होना चाहिए या बी में या दोनों में भी चल जाएगा। तो ये ए यूनियन बी ही होता है। अगर आप ये चीज़ समझ गए फिर तो आसान था। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, बहुत ही अच्छा सवाल, बट ये अब शिफ्ट टू का सवाल है, तो शिफ्ट वन में एक ही सवाल था, शिफ्ट टू के अंदर थोड़े अच्छे सवाल है। ये सिविल शिफ्ट टू एमसीक्यू क्वेश्चन है, यानी एक option correct. Which of the following probability distribution functions PDFs has the mean greater than the median? Mean बड़ा होना चाहिए, मीडियन छोटा होना चाहिए। तो क्या वो फंक्शन वन के अंदर दिखाई दे रहा है, टू के अंदर, थ्री के अंदर, फोर के अंदर? यही ऑप्शंस में रखा गया है। अब ये चीज़ है ना मैंने स्टैटिस्टिक्स में करवाई है, मेरे जो कंसेप्चुअल कोर्स है प्रोबेबिलिटी का, उसमें एक तो आपको प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस में से एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन मैंने करवाया है, उसके अंदर एक कंसेप्ट है, और फिर जो स्टैटिस्टिक्स वाली लेक्चर है उसके अंदर बाकी कंसेप्ट है। अगर वो अच्छे से किया है ये केक वॉक था, अगर वो नहीं किया है तो तकलीफ में आओगे, क्योंकि है ना बहुत बच्चे अक्सर मीन मीडियन के अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं, कौन बड़ा कौन छोटा। और मैंने कहा था कि एक्स एक्सिस से कंपेयर करके देखना, एक्स एक्सिस में जिसकी वैल्यू बड़ी वो बड़ा, एक्स एक्सिस में जिसकी वैल्यू छोटी वो छोटा। अगर याद है तो आंसर आप बता दोगे that the right answer is Bombay. क्यों? चलिए देखते हैं। सबसे पहले कट पेस्ट का बिजनेस कर लेते हैं, इस चीज़ को अगले स्लाइड पर लेकर चलेंगे और एक एक करके बात करेंगे। अब जैसे मैंने आपसे कहा कि पहला फंक्शन कैसा है, सर बहुत ही प्यारा है, बेल शेप कर्व है। बेल शेप कर्व कहो, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कहो, गॉसियन कहो, यानी यही चीज़ होती है। और क्योंकि ये है एक गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन, इसके लिए इस वाले पॉइंट पर आप देख सकते हो ये जो एक्स की पॉइंट है, ये पॉइंट, इस पर मीन मीडियन मोड सब कुछ सेम है। तो फिलहाल यहाँ पर मीन और मीडियन की बात की जा रही थी, अगर आप ध्यान से देखो मीन ग्रेटर देन मीडियन ये पूछा जा रहा है ना, तो ये तो फंक्शन वन में नहीं है क्योंकि दोनों सेम है, मीन भी सेम है मीडियन भी सेम है, इसलिए फंक्शन वन तो आंसर नहीं होगा। अच्छा फंक्शन टू को ध्यान से देखना, फंक्शन टू थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। अगर चूहे आप बनाओ तो चूहे आप बनाने के बाद टेल कहाँ पर जा रही है, राइट साइड में, इसके लिए हम इसको क्या कहते हैं, राइट स्क्यूड ग्राफ कहते हैं। वो बात तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग नहीं लगी क्योंकि सर हमको तो मीन और मीडियन से मतलब है। अगर ऐसी बात है तो ये देखो, ये है वो पॉइंट जिस पर फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट है, यानी ये वाले पॉइंट पर मोड है। ओके, अगर मोड यहाँ पर है तो मीडियन यहाँ पर होगा, मीन यहाँ पर होगा, ठीक है। तो नोट करने वाली बात है कि मीडियन बीच में है, उसके बाद मीन लास्ट में है। अब किसी को लगता है कि सर देखो ये वाली सेकंड हाईएस्ट है और ये वाली थर्ड हाईएस्ट है, इसलिए मीडियन बड़ा है। गलत है, मीडियन और मीन एक्स एक्सिस की वैल्यूज होती है, वाई एक्सिस की वैल्यू नहीं होती है जी। इसलिए जब आप एक्स एक्सिस में देखोगे ना तो आपको पता चलेगा ये जो पॉइंट ए है और ये जो पॉइंट बी है, तो बी ग्रेटर देन ए है, यानी मीन ग्रेटर देन मीडियन है। समझ में आई? एक्स एक्सिस में देखो, एक्स एक्सिस में वो पॉइंट्स है तो बी बड़ा हुआ ना, और अगर ऐसी बात है देयरफॉर कंक्लूजन ये बना दैट एक्स एक्सिस में हमने कंपेयर किया तो हमें पता चला दैट मीडियन, उप्स ऐसा लिखना इजी होगा, that mean is greater than median. और यही इनको चाहिए था, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट है। इनको यही चाहिए था कि मीन बड़ा होना चाहिए, मीडियन छोटा होना चाहिए, तो फंक्शन 2 में। अच्छा, फंक्शंस, uh, 3 एंड 4 को भी देख लेते हैं ताकि हमारी नॉलेज अपग्रेड हो जाए कि सर ये 3 एंड 4 गलत क्यों है। अब ये जो है इसमें चूहे रखे तो इसकी टेल किधर जाती है, लेफ्ट में, तो ये लेफ्ट स्क्यूड ग्राफ है, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को धक्का मार दो ना तो ये राइट स्क्यूड लेफ्ट स्क्यूड बन जाती है। अच्छा, यहाँ पर अगेन पीक इधर है, इसलिए ये वाली जो पॉइंट है, ये एक्स एक्सिस में जो पॉइंट है वो मोड है। अगर मोड यहाँ पर है तो फिर मीडियन बीच में होगा, मीन यहाँ पर होगा। अब अगर मैं आपसे कहूँ ये ए है और ये बी है तो कौन बड़ा है, ऊपर मत देखना, ऊपर से कंपेयर नहीं करना है। एक्स एक्सिस से अगर देखें ना सर जी, तो यहाँ पर बी बड़ी है और ए छोटी है, तो बी था कौन सर, बी था मीडियन। ये सारे कंसेप्ट सर जी आपने बताए हैं हमको लेक्चर के अंदर। ये मीडियन है और ये वाला क्या है, ये मीन है। देयरफॉर इस वाले ग्राफ में हो क्या रहा है, मीडियन जो है that is greater than mean. चलो लास्ट में देखें सर, लास्ट में देखें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या चीज़ है। ये कुछ नहीं, ये भी इसका एक स्प्लिटेड आप कह सकते हो कि डबल पीक आ गया ना, है तो सिमेट्री बट ये डबल पीक वाला आ गया। ऊपर वाले में एक मोड था बट नीचे वाले में दो पीक आ गया, ये फर्स्ट ये सेकंड, इसके लिए इसमें टू मोड्स है, है तो ये भी symmetric but bimodal symmetric है। तो यहाँ पर लिखना this is bimodal, bimodal symmetric graph. इसलिए बाईमोडल सिमेट्रिक के अंदर जैसी सिमेट्रिक किसी ने कह दिया तो मीन और मीडियन सेम है, but this is not equal to mode, क्योंकि मोड की दो वैल्यू है, एक वैल्यू ये रहा है ना, यहाँ पर बाईमोडल है, ये फर्स्ट मोड है और ये सेकंड मोड है, ठीक है। तो इसलिए option B is absolutely correct. Easy सवाल अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल बहुत ही प्यारा सवाल है, कुछ बच्चे ट्रैप में फंस जाएँगे और कुछ बच्चे वहाँ से निकल जाएँगे, इसलिए कंसेप्चुअल क्लियरेंस होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाल ही के पेपर में कंसेप्ट को ज़्यादा पूछा जा रहा है rather than formula formula. Okay, GATE 2023 civil shift to MCQ question. A remote village has exactly 1000 vehicles with sequentially registrations number, numbering starting from 1000. ठीक है। Out of the total vehicles, 30% are without a pollution clearance certificate. Further, even and odd numbered vehicles are operated on even and odd numbered dates respectively. Delhi की कहानी है शायद। If, uh, 100 vehicles are chosen at random on an even numbered date, uh, the number of vehicles are expected without pollution clearance certificate is dash. 15 vehicle, 30, 50, 70, ये आपसे पूछा गया है।
अब ये कितने मिनट में बनाओगे? सर दो मिनट तो लगेगा। क्यों? क्योंकि सर वर्ड प्रॉब्लम है, एक एक लाइन पढ़ने में समय जाता है, तो कुछ बच्चे लगाते दो मिनट। पहले लाइन को डिकोड करेंगे, हज़ार व्हीकल है, ये हज़ार व्हीकल मिक्स है, इवन ऑड मिला करके सारा हज़ार व्हीकल है। उसके अंदर out of total vehicle thirty percent are without PCC, ये मेरा शॉर्ट फॉर्म है, पॉल्यूशन क्लियरेंस सर्टिफिकेट को कहने के लिए पीसीसी। तो थर्टी परसेंट क्या है, विदाउट पीसीसी है। अच्छा, तो बच्चे क्या करेंगे, थाउजेंड व्हीकल्स में से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी परसेंट और कह देंगे सर तीन सौ व्हीकल आ गए जो विदाउट पीसीसी है, और वो तीन सौ व्हीकल मिक्स है, इवन नंबर वाले प्लेट भी है, ऑड नंबर वाले प्लेट भी है। वो कह रहे हैं कि even and odd number vehicle चलते हैं इवन ऑड डेज पर। अब मेरे को ये बताओ कि मैंने सौ व्हीकल चूज़ कर लिए रैंडमली इवन नंबर डेट पर, यानी इवन व्हीकल्स आपको मिलेंगे। अब वो इवन व्हीकल्स आप बताइए number of vehicles are expected without PCC certificate. अब आप फंस गए, क्योंकि इतना क्लियर डेटा कि कितने इवन नंबर डेट्स पर इवन व्हीकल चल रहे थे, ऑड नंबर डेट्स पर ऑड व्हीकल चल रहे थे, ऐसा कुछ भी नहीं दिया है इस क्वेश्चन में। और सीधा पूछा जा रहा है एक्सपेक्टेड, uh, विदाउट पीसीसी व्हीकल्स आप बताइए, जब हम इवन डेट्स पर सौ व्हीकल को चूज कर रहे हैं। आप तो तकलीफ में आ गए सर, ये कैसे करें। तो मैं वही कह रहा हूँ ना, कंसेप्ट क्लियर होगा ना तब बात बनेगी, सीधे सीधे जाओगे तो फंसोगे। चलो, तो फंसने वाली बात मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जो ट्रैप बच्चे यहाँ पर फंस रहे थे, है ना, मिस्टेक, मिस्टेक ये कर रहे थे कि डेटा इनसफिशिएंट उनको इसलिए लग रहा था क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि सर थाउजेंड व्हीकल्स ये क्वेश्चन में दिए थे, उसमें से थर्टी परसेंट जो है आर विदाउट पीसीसी, ठीक है। अब ये पीसीसी का फुल फॉर्म मैं इधर मैं हाईलाइट कर देता हूँ, पॉल्यूशन क्लियरेंस सर्टिफिकेट, ताकि आपको तकलीफ ना हो, जब भी मैं आगे बढ़ूँ तो मैं इसको पीसीसी कहूँगा, ठीक है जी। चलिए, और विदाउट को तो डब्ल्यू स्लैश ओ, ये तो आपको पता ही है। चलो, थाउजेंड व्हीकल्स में से thirty percent are without PCC, therefore the trap was कि स्टूडेंट्स क्या कर रहे थे, that, uh, students thinking, students thinking कि हम ये कह देंगे अब थाउजेंड व्हीकल्स में से थर्टी परसेंट ना, तो थर्टी बाई हंड्रेड इतने व्हीकल्स क्या है विदाउट पीसीसी है, तो कितना आ गया, एक अंडा कटा, एक अंडा कटा, एक यहाँ से एक यहाँ से, तो तीन सौ व्हीकल आ गए। तो आपने कहा होगा फटाफट से सर तीन सौ व्हीकल्स ऐसे है जो विदाउट पीसीसी है। अब प्रॉब्लम क्या है, क्या ये व्हीकल इवन नंबर प्लेट वाली है ऑड नंबर प्लेट वाली, आप डिस्टिंग्विश करके बता पा रहे हो? नहीं सर जी, वो तो नहीं बता पा रहे। क्यों नहीं बता पा रहे? क्योंकि ये जो थाउजेंड व्हीकल है ना वो मिक्स की थी, इसलिए जो रिजल्ट भी आएगा वो मिक्स का आएगा, मैं आपको ऐसे स्पेसिफिक बता नहीं सकता। हेंस मैं ये कह रहा हूँ ये जो व्हीकल है ना ये ऑड नंबर plus even number, ये मिक्स वाली है, odd number plus even number. Hence अगर ऐसी बात है तो आगे तो स्टोरी इवन नंबर की पूछी जा रही थी। अब मैं कैसे डिकोड करूंगा कि 100 व्हीकल चूज करने आपको रैंडमली इवन नंबर डेट पर, यानी इवन व्हीकल्स आ जाएंगे आपके पास, उसके अंदर बताइए number of vehicles expected without PCC. Sir हमने तो पूरा मिक्स की कहानी यहाँ पर लिखी है और अब क्वेश्चन इवन नंबर की पूछ रहे तो मेरे पास तो डेटा ही नहीं है खेलने के लिए। हेंस आप कह रहे हो अनएबल टू सॉल्व क्वेश्चन। ठीक है, अगर इस वाले मेथड से जाओगे therefore students would be like unable to solve question. तो उससे बेटर क्या मेथड होगा सर, हमें एनलाइटन कीजिए। मैं ये कह रहा हूँ पर व्हीकल की चांस विदाउट पीसीसी कितनी है, विथ पीसीसी कितनी है, वो बता दो। तो फिर आप इवन नंबर पर उठाओ, ऑड नंबर पर उठाओ, हर व्हीकल की चांस तो वही रहेगी विदाउट पीसीसी विद पीसीसी, अगर प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में बात करें, और चीज़ें आसान हो जाएगी। अब उसी पर जा रहे हैं, ध्यान से देखना, कोई कठिन रॉकेट साइंस नहीं है, बेसिक मैथ्स है। बेसिक मैथ्स है कि हम प्रोबेबिलिटी पर व्हीकल के तलाश में है। तो अब यहाँ पर करेक्ट सोल्यूशन ये है, करेक्ट सोल्यूशन ये है कि हमारे पास 1000 व्हीकल्स थे। हाँ जी सर जी, 1000 व्हीकल्स थे। उसके अंदर वो कह रहे थे कि 30% आर विदाउट पीसीसी। तो अब अगर मैं आपसे ये पूछूं प्रोबेबिलिटी that the vehicle, कोई भी व्हीकल चूज करूं इज विदाउट पीसीसी, आप बता सकते हो? तो आप क्या कहोगे सर, हर एक व्हीकल की चांस 30% विदाउट पीसीसी की है, यानी 30% यानी 30 बाई 100, ये आ गया 0.3। तो हज़ार व्हीकल आपके पास है ना, कोई भी व्हीकल उठाइए उसकी चांस, उसकी प्रोबेबिलिटी विदाउट पीसीसी होने की 0.3 है। अब वो इवन व्हीकल हो और व्हीकल हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखा, अब ये डेटा हमारे काम का है। क्यों? क्योंकि अगर ये चीज़ अब आपकी क्लियर हो गई कि हर एक व्हीकल विदाउट पीसीसी होने की प्रोबेबिलिटी 0.3 रखता है, तो अब वो ये पूछ रहे थे एज पर दी क्वेश्चन कि अगर हमने 100 व्हीकल उठा लिए रैंडमली इवन डेज पर, उसके अंदर अब हम आपसे पूछ रहे हैं expected number of vehicle without PCC. तो देखो यार, हम यहाँ पर जाएंगे और कहेंगे एक्सपेक्टेड जब आता है तो expectation of the random variable पूछा जा रहा है। So expectation of vehicle without PCC certificate on a given day where 100 vehicles are picked, ये पूछा जा रहा है। अगर ऐसी बात है तो अब आप ध्यान से देखना, हम ये कहेंगे 100 व्हीकल आपने दिए और आप पूछ रहे हो ई ऑफ एक्स कितना होगा, तो हमको पता है जी ये जो कहानी है विदाउट पीसीसी विथ पीसीसी दो ही प्रोबेबिलिटी, इंडिपेंडेंट इवेंट्स, काउंटेबल चीजें, ये तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है जी। और अगर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है, if it is binomial distribution, तो हम ये कहेंगे एक्सपेक्टेशन की फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में मैंने आपको ट्रिक दिया है that E of X is equal to N into P. N कितना है, नंबर ऑफ व्हीकल आपने एक पर्टिकुलर दिन चूज किया है, वो है 100 व्हीकल पर इंस्पेक्शन चल रही है, तो ये हमारा हो गया एन। और पी क्या है, probability of success for one particular vehicle. और आपका सक्सेस का क्या था यहाँ पर सिनेरियो, कि हमारा जो सक्सेस का सिनेरियो है वो ये है कि विदाउट पॉल्यूशन क्लियरेंस सर्टिफिकेट आ जानी चाहिए, ये हमारा रिक्वायरमेंट है। तो जो रिक्वायरमेंट वो आपका सक्सेस हो जाएगा, तो ये आपकी रिक्वायरमेंट है। अब ये रिक्वायरमेंट पर व्हीकल चाहिए और ये तो हमने ऊपर ही निकाली है, व्हीकल विदाउट पीसीसी, तो ये पर व्हीकल विदाउट पीसीसी की प्रोबेबिलिटी है 0.3, तो यही तो हमारी पी की वैल्यू है जी। समझ में आया, ये हमारी पी की वैल्यू है। देयरफॉर उठा करके सब्स्टिट्यूट करोगे तो n हमारा 100, p हमारा 0.3, 3 बाई टेन इंटू हंड्रेड, एक अंडा कटा 30 बचा, ये आपका एक्सपेक्टेशन है कि 100 व्हीकल में से expected number of vehicle without pollution clearance certificate is 30। समझ में आया कैसे करना था और कैसे नहीं करना था, ये मिस्टेक था। आपने 1000 व्हीकल में से 30% और विदाउट पीसीसी करके 300 व्हीकल बना लिए जिसके अंदर मिक्स है, ऑड नंबर इवन नंबर, फिर उसके बाद डेटा इनसफिशिएंट हो गया इसलिए unable to solve the question further. वही आपने ये कहा कि मैं ऐसे क्यों करूँ कि 300 व्हीकल, बेटर पर व्हीकल की प्रोबेबिलिटी क्या है सक्सेस फेलियर की, वो निकालने के पीछे चला जाता हूँ। तो जब उन्होंने कहा कि 30% आर विदाउट पीसीसी, तो मैंने ये कह दिया probability that per vehicle without PCC is 30 by hundred which is 0.3। अब ये 0.3 का म-, मतलब 1000 व्हीकल में से कोई भी आग बंद करके व्हीकल निकालो, हर एक व्हीकल की प्रोबेबिलिटी विदाउट पीसीसी 0.3 है और विथ पीसीसी हो जाएगी 1 माइनस 0.3। सिंपल, कोई भी व्हीकल उठाओ और कोई भी व्हीकल उठाने का मतलब सब सारे इंडिपेंडेंट हो गए सर जी, यस। तो ये दो ही probability success failure plus independent plus countable है व्हीकल, इसलिए बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का खेला, इसलिए एक्सपेक्टेशन निकालना बड़ा आसान, N into P done and dusted. मज़ा आया, कहा था ना ये सवाल बहुत ही प्यारा है। तो मिस्टेक्स भी मैं बताते चलूँगा, कंसेप्ट भी बताते चलूँगा, कैसे सॉल्व करना है, कैसे सोचना है वो भी बताते चलूँगा, ठीक है जी। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, बहुत ही मस्त सवाल, GATE 2023 computer science MSQ question, which means one option can be correct, two options can be correct, three options can be correct और चार के चार भी सही हो सकते हैं। तो क्वेश्चन ये है, consider a random experiment where two fair coins are tossed. Let A be the event that denotes head on both the throws, B be the event that denotes head on the first throw, and C be the event that denotes head on the second throw. Which of the following statement is or are true? A, B, C or D? A and B are independent, A and C are independent, B and C are independent. Probability of B over C is equal to probability of B. यही पूछा गया है, बहुत ही इजी सवाल है, आसान कर लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हाँ, टाइम जरूर लगेगा, 2 मिनट के आसपास लगेगा, वो मैं दे दूंगा।
तो आप देख सकते हो सिविल का खेला समाप्त। अब कंप्यूटर साइंस का सवाल, और कंप्यूटर साइंस में एक ही सवाल पूछा गया था और तगड़ा सवाल था, दो मार्क का ये बेहतरीन सवाल। तो सबसे पहले तो आपको ए बी सी इवेंट्स को समझना है। ए क्या है? Denotes heads on both the throws, पहले में भी हेड आया, दूसरे में भी हेड आया। बी इवेंट कैसा है? Denotes heads on the first throw, तो फर्स्ट थ्रो में तो हेड होना चाहिए, सेकंड का पता नहीं तो केसेस बनेंगे। सी में क्या होना चाहिए? Heads on the second throw, तो सेकंड में तो हेड है, फर्स्ट का पता नहीं तो केसेस बनना चाहिए। अब केसेस बना लो, फिर आगे बढ़ो और फिर आंसर बताओ। चलो आखिरी के तीस सेकेंड। तो अगर मेरे से पूछा जाए कि कैसा रहा प्रोबेबिलिटी का जर्नी इन दी गेट 2023, सारे ब्रांच को मिलाया जाए तो, तो मेरा जवाब होगा इजी टू मॉडरेट। इतना भी कोई सुपर टफ सवाल नहीं था, इजी टू मॉडरेट था। हाँ, कोई एक आध दुक्का ऐसा आ सकता है, आपको ऐसा लगे कि टफ है, बट सही मैं कहूँ तो इजी टू मॉडरेट है। रिकमेंडेड है प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करो तब जा करके ये इजी लगते हैं, अदरवाइज नहीं करोगे सॉल्व टफ ही लगेंगे। ओके, चलिए लास्ट के पाँच second, four three two one, done. So the right answer is, यहाँ पर बी एंड सी इंडिपेंडेंट है और साथ ही साथ ऑप्शन दिल्ली भी सही है। क्यों? चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो two fair coins are tossed, इसके वजह से जो सैंपल स्पेस क्रिएट हो रही है वो सैंपल स्पेस कुछ इस प्रकार, H H H T T H T T. अब उन्होंने हमारे पास तीन इवेंट रख दिए। इवेंट ए दोनों साइड हेड, मतलब दोनों थ्रो में हेड आना चाहिए, तो पहला थ्रो हेड, दूसरा थ्रो भी हेड। तो अगर ऐसा है तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। सर अगर ध्यान से देखें तो दो तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं। एक है रिक्वायरमेंट बाय टोटल, जब आप दो बार थ्रो करते हो कॉइन को तो चार आउटकम्स निकलते हैं ऐसे इस प्रकार से, और उसमें से आपको ये वाला रिक्वायरमेंट चाहिए तो वन आउट ऑफ फोर हो गया, एक ये तरीका। दूसरा है क्योंकि कॉइन्स आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं तो प्रोबेबिलिटी को स्प्लिट करके भी कह सकते हो कि P of H into P of H, एक कॉइन टॉस करने पर हेड की प्रोबेबिलिटी हाफ, एक और बार कॉइन को टॉस करने पर यहाँ पर हेड की प्रोबेबिलिटी हाफ, दोनों को मल्टीप्लाई कर दे तो वन बाई फोर अगेन। तो जैसे आपको जाना है आप जा सकते हो, बट आंसर तो वन बाई फोर ही है। तो मैं यहाँ पर रिक्वायरमेंट बाय टोटल का यूज़ कर रहा हूँ कि दो कॉइन को टॉस करने पर चार आउटकम, एच एच आने की एक ही पॉसिबिलिटी। उसके बाद हमारे पास दूसरा इवेंट बी है जिसमें पहले पर तो हेड होना चाहिए, दूसरे का पता नहीं, तो कभी दूसरे पर हेड आ जाए तो दूसरे पर कभी टेल भी आ जाए, तो ये दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये बी इवेंट्स के अंदर ये दो आउटकम पॉसिबल है। तो इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है आने की? सर दो कॉइन को उछालने पर चार आउटकम, आपके रिक्वायरमेंट के अंदर ये दो केस आ रहे हैं from this, so probability is two out of four which is one by two.
चलिए अब सी इवेंट की बात करते हैं कि दूसरे थ्रो पर हेड आना चाहिए, पहले थ्रो का पता नहीं, तो पहले थ्रो पर हेड भी आ सकता है या पहले थ्रो पर टेल भी आ सकता है। तो ये इवेंट हो गया, तो पी ऑफ सी कितना हो गया, दो कॉइन टॉस करने पर चार आउटकम, और उसके अंदर आपको ये चाहिए तो ये तो दो सिनेरियो है, so two by four again one by two. तो यहाँ तक तो आपको आ जाना चाहिए था, ये फर्स्ट स्टेप है। उसके बाद अब क्योंकि वो इंडिपेंडेंट इवेंट्स की कहानी पूछ रहे हैं, A and B independent, A and C, तो इंडिपेंडेंट का इक्वेशन क्या है, इंटरसेक्शन मल्टीप्लिकेशन सेम होना चाहिए। कि अगर आपसे कोई ये कहे कि एक्स एंड वाई इंडिपेंडेंट है तो X intersection Y should be X into Y in terms of probability. ये आपका इक्वेशन है। अगर ये इक्वेशन है तो एक्स एंड वाई इंडिपेंडेंट, ये इक्वेशन नहीं हो रहा है, एक्स एंड वाई इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट, और इंडिपेंडेंट के कॉन्सेप्ट लगातार हमको दिखाई दे रहे हैं 2023 के पेपर में। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, यहाँ पर फोकस करना। अब इंटरसेक्शंस की कहानी चेक कर लेते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी के अंदर कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं, बी इंटरसेक्शन सी के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, और फिर ए इंटरसेक्शन सी के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं। शुरुआत करेंगे ए इंटरसेक्शन बी से। यहाँ पर बढ़ते हैं, इंटरसेक्शन के अंदर एच एच कॉमन है तो एक ही टर्म है यहाँ पर एच एच इंटरसेक्शन, यानी जो भी कॉमन है वो लिखना है। बी इंटरसेक्शन सी में अगर चेक करें, दोनों के अंदर एच एच ही कॉमन है। ये एच टी टी एच ऐसे तो लग रहा है कि एक हेड एक टेल, बट ये दोनों सेम नहीं है, ठीक है जी, दोनों सेम नहीं है, तो जो सेम था उसी को लिखा जाए जनाब, ये लो। अच्छा, ए इंटरसेक्शन सी के अंदर क्या कॉमन है, ए इंटरसेक्शन सी के अंदर एच एच ही कॉमन है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सब जगह एच एच कॉमन है, इसके लिए सभी की प्रोबेबिलिटी सेम होगी। Probability of A intersection B, दो कॉइन टॉस करने पर चार आउटकम, उसके अंदर आपका ये एक ही केस आपको यहाँ पर एलिमेंट वन ही है, so one by four is the probability. Next वाले के लिए भी same probability one by four, next वाले के लिए भी same probability that is one by four. अब आगे बढ़ते हैं, अब चेक करते हैं that is it equal to, ये जो चीज़ आपने फाइंड की है is it equal to probability of A into probability of B. Similarly नीचे नीचे जाओ, probability of B into probability of C, probability of A into probability of C, ये सब कुछ आपको चेक करना। तो मैं देख रहा था कि अगर मैं probability of A into probability of B करूं तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए था one by four, probability of B है वन बाई टू। जब दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो one by four into one by two यानी वन बाई एट आ गया। और अगर वन बाई एट आ गया तो जनाब one by eight one by four के बराबर नहीं है, और अगर ऐसी बात है तो ये दोनों सेम नहीं है। Probability of A into probability of B हमारा वन बाई एट था, ये वन बाई फोर है, इसलिए दोनों सेम नहीं है। अगर दोनों सेम नहीं है तो कहीं ना कहीं ए एंड बी के अंदर डिपेंडेंसी थी, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल था, ये दोनों सेम नहीं है। जबकि अगर मैं इस चीज़ की बात करूँ probability of B intersection C की, तो यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना है हाफ, प्रोबेबिलिटी ऑफ सी कितना है हाफ, दोनों को मल्टीप्लाई किया वन बाई फोर। अरे सर जी इधर भी वन बाई फोर, ये देखो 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 P of B into P of C is equal to P of B intersection C, ये तो इंडिपेंडेंट केस का फॉर्मूला सेटिस्फाई कर रहा है। यस, नीचे वाले में बात करें तो P of A into P of C same नहीं है। क्यों नहीं है? P of A की वैल्यू कितनी है जी? One by four, P of C की वैल्यू वन बाई टू, मल्टीप्लाई किया वन बाई एट आया और one by eight one by four के बराबर नहीं है। इसलिए फाइनली इन सभी को मद्देनज़र रखते हुए अदालत ने ये फैसला लिया है कि इसी इवेंट को हम इंडिपेंडेंट इवेंट घोषित करेंगे। देयरफॉर यहाँ पर हम कहेंगे that B and C are independent events, इसलिए क्योंकि उन्होंने फॉर्मूला सेटिस्फाई किया, इंटरसेक्शन को मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट कर पा रहे हैं, देयरफॉर they are independent events. ये बात क्लियर हो गई। और बाकी लोग डिपेंडेंट हैं, इसलिए बाकी लोग डिपेंडेंट होने का अर्थ ये डिपेंडेंट थे, ये डिपेंडेंट थे तो सही नहीं है, ये इंडिपेंडेंट है तो यस। अब इसकी चर्चा कर लेते हैं। P of B over C is equal to P of B, ये सही है या गलत? ओके, अब ध्यान से देखना, P of B over C multiplication rule के हिसाब से इसका फॉर्मूला है P of B intersection C upon P of C, सही बात। अब क्योंकि हमें पता है प्रीवियस वाले पॉइंट से that B and C independent है, यानी B intersection C को P of B into P of C कह सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर P of B intersection C को P of B into P of C कह देंगे डिवाइड बाय P of C। तो यहाँ पर P of C cancel हो जाएगा और P of B बच जाएगा, और यही तो इनको चाहिए था। क्या ये दोनों सेम है? Yes, they are same since B and C were independent. Okay, तो हम पीछे जाएंगे और कहेंगे yes, P of B over C is P of B since B and C were independent, तो ये बात सही है, तो दोनों ऑप्शन सही है। इजी, ये बहुत ही इजी सवाल था। और सरप्राइजिंग चीज भी मैं आपको बता देता हूँ, सरप्राइज हर एक पेपर में उन्होंने सरप्राइज दिया है। क्या सरप्राइज था सर प्रोबेबिलिटी में? That there is zero questions of probability, of probability in ECE paper, electronics and telecommunication paper. एक भी सवाल नहीं था प्रोबेबिलिटी से। तो ये भी चीज़ आपको तैयारी में रखनी है कि कभी-कभी ऐसा हो सकता है, जैसे 2023 में लीनियर अलजेब्रा के चैप्टर से मैकेनिकल में कोई सवाल नहीं, कैलकुलस के अंदर भी एक ब्रांच है उसमें से कोई सवाल नहीं, शायद सिविल का ब्रांच था। तो ये सारी चीज़ आपको मद्देनज़र रखनी है कि ऐसे भी हो सकता है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल देखते हैं, बहुत ही खतरनाक सवाल है तो ध्यान से देखना। तो ये सवाल गेट 2023 इलेक्ट्रिकल पेपर में पूछा गया था। So the question is, 1 million random numbers are generated from a statistically stationary process with a Gaussian distribution with mean 0 and standard deviation sigma naught. The sigma naught is estimated by randomly drawing out 10,000 number of samples xn.
The estimates sigma 1 cap, sigma 2 cap are computed in the following two ways. ये रहा पहला formula, sigma 1 cap square is equal to 1 upon 10,000, summation n is equal to 1 to 10,000 x n square. दूसरा फॉर्मूला है sigma 2 cap square is equal to 1 upon 9,999, summation n is equal to 1 to 10,000 x n square. अब A B C D में से कौन सा सही होगा ये आपको चूज करना है। Option A E of sigma 2 cap square is equal to sigma naught square, option B expectation of sigma 2 cap is equal to sigma naught, option C E of sigma 1 cap square is equal to sigma naught square, या फिर option D E of sigma 1 cap is equal to E of sigma 2 cap. बढ़िया सवाल है क्योंकि एंटायर गेट हिस्ट्री में अब तक एस्टिमेटर पर सवाल नहीं पूछे गए हैं। Moreover expectation of estimator and true variance का रिलेशनशिप ये भी नहीं पूछा गया है, तो दोनों चीज़ एक ही क्वेश्चन में पूछ ली गई है। हेंस जब एंटायर गेट हिस्ट्री में पूछा नहीं गया है तो 99% स्टूडेंट्स ने ये पढ़ा नहीं है, 1% स्टूडेंट को पता होगा अगर एक्स्ट्रा पढ़ाई किया है और वो बना लेंगे। So one of the best question of the GATE 2023 paper. और इस क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको फॉर्मूला पता है ना सीधा मार्क कर लोगे। कैसे सर जी, कैसे सीधा मार्क कर लेंगे?